Hello guys, आज के इस Microsoft Excel tutorial में हम जानेंगे कि हम excel में transpose किस तरीके से कर सकते हैं। transpose यानी कि ओरिएंटेशन चेंज, vertical को horizontal और horizontal को vertical किस तरीके से कर सकते हैं। जनरली हम क्या करते हैं transpose करने के लिए, जिस भी रेंज को आपको transpose करना है उसको आप सिलेक्ट कर लेते हो, उसके बाद कॉपी करते हो और जहाँ भी आपको transpose करना है वहां पे क्लिक करके पेस्ट में जाके करते हो पेस्ट transpose. तो देखिए यहाँ पे transpose हो चुका है। लेकिन सेम यही चीज आप फॉर्मूला लगा के किस तरीके से कर सकते हैं वो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। तो देखिए ये जो रेंज है यहाँ पे ये vertical में है, तो हमें इसे करना है horizontal में। तो किस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली आपको एक फॉर्मूला लगाना है, is equal to करना है, यहाँ पे लिखना है transpose. तो देखिए नीचे transpose आ चुका है, इस पर आप डबल क्लिक कर लीजिए और इस रेंज को आप सिलेक्ट कर लीजिए और कर दीजिए ब्रैकेट को क्लोज और कर दीजिए एंटर। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास transpose हो गया है, राइट। यहाँ पे vertical था वो हो गया horizontal में। सेम फॉर्मूला आपको यहाँ पे भी यूज करना है, excel ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा आपने जो भी रेंज सिलेक्ट की है वो horizontal है या vertical. देखिए यहाँ पे भी सेम फॉर्मूला मैं यूज करता हूँ, is equal to transpose. तो देखिए नीचे transpose आ चुका है, इस पे डबल क्लिक करेंगे, रेंज को सिलेक्ट कर लेंगे और ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज और कर देंगे एंटर। तो देखिए यहाँ पे इसने transpose किया है horizontal टू vertical. तो यही दोस्तों transpose formula का यूज होता है ओरिएंटेशन चेंज करने के लिए। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, धन्यवाद।